क्योंकि अभी न्यूजीलैंड और पाकिस्तान में एक जीत और एक हार का फर्क है। न्यूजीलैंड एक जीत आगे है। अगर पाकिस्तान शनिवार को न्यूजीलैंड को हरा देता है तो दोनों टीमें बराबर हो जाएंगी। हां, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप देखना होगा। फिलहाल मुझे लगता नहीं है कि दोनों टीमों को नेक्स्ट स्टेप की फिक्र होनी चाहिए, क्योंकि अभी आप उस मैच का सोचें। सपोज कीजिए शनिवार न्यूजीलैंड पाकिस्तान को हरा देता है तो पाकिस्तान फिर बाहर हो जाता है। लेकिन अगर पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हरा देगा, दोनों टीमें जैसे मैंने कहा आपको बराबर हो जाएंगी। और चूंकि नेट रन रेट में जो बहुत बड़ा फासला था वो 190 रन से न्यूजीलैंड की हार के बाद थोड़ा कम हुआ है। एज्यूम करते हैं कि अगर पाकिस्तान न्यूजीलैंड को हराए तो वो मार्जिन से हराएगा, नेट रन रेट थोड़ा और कम हो जाएगा। अब दोनों टीमें चार-चार जीत पर पहुंच जाएंगी। फिर न्यूजीलैंड को एक रिलेटिवली आसान टीम मिलेगी श्रीलंका। अगर वो उसको हरा देते हैं वो पांच जीत पे पहुंच जाएंगे। यहां पर पाकिस्तान को कंपैरेटिवली मुश्किल टीम मिलेगी इंग्लैंड, लेकिन इंग्लैंड जो है वो सुसाइडल मोड में चल रही है। अब दूसरी बात यह भी है ना कि आसान टीम क्या, मुश्किल टीम क्या, भाई अगर आप आखिरी चार की टीम बनना चाहते हो तो आपके सामने कोई टीम मुश्किल नहीं होनी चाहिए। बड़े मैच जीतोगे तो ही आप सेमीफाइनल में जाओगे। तो यह लड़ाई बड़ी दिलचस्प है। फिर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान को भी ना भूलें, क्योंकि अफगानिस्तान भी छह मैचों में तीन मैच जीत चुका है। अगला मैच उनको नीदरलैंड से खेलना है। अब मैं ये नहीं कहूंगा कि अफगानिस्तान की जीत श्योर शॉट है, बट नीदरलैंड्स भी अच्छा खेल कर आया है। बट अगर आप अफगानिस्तान के फैन हैं, रियलिस्टिकली आप ये सोचते हैं नीदरलैंड्स को हरा सकते हैं भाई, तो भी सात में चार पे पहुंच जाएगा। अब उनको पांचवी जीत जो चाहिए, बड़ी टीम किसी एक को उनको भी अपसेट करना होगा। तो मेरा ये मानना है कि वर्ल्ड कप बड़ा दिलचस्प होता जा रहा है, और जहां न्यूजीलैंड वर्सेस पाकिस्तान को मुझे लगता है कि शायद ज्यादा बड़ी इन दोनों के बीच रेस होगी। यह ना भूलें कि न्यूजीलैंड को ना सिर्फ 190 रन की हार मिली है, बल्कि उनके खिलाड़ियों को चोट भी लगी है। मैट हेनरी जो उनके नया बॉल डालते हैं, जबरदस्त गेंदबाज हैं, पावर प्ले में विकेटें लेते हैं, उनका स्कैन होगा हैमस्ट्रिंग के लिहाज से। और हैमस्ट्रिंग आप जानते ही हैं कि अगर हल्का सा स्प्रेन भी आता है तो भाई साहब आप हफ्ता बाहर, अगर टीयर आ गया तो आप चार हफ्ते बाहर। यानी कि यह तो तय है कि मैट हेनरी अब पाकिस्तान के खिलाफ शनिवार का मैच नहीं खेलेंगे। लॉकी फर्ग्यूसन को भी चोट लगी है, अब उनका स्टेटस क्या पता नहीं। और साथ ही साथ यह ना भूलें कि जिमी नीशम को भी हाथ पर गेंद लग गई। केन विलियमसन ऑलरेडी बाहर बैठे हैं। तो क्या न्यूजीलैंड काइल जेमिसन को परमानेंटली अंदर लेकर आता है, किसी को सब्स्टिट्यूट करता है? अगर मैट हेनरी का हैमस्ट्रिंग टीयर है तो शायद उनको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो ये तमाम सवाल अब न्यूजीलैंड के पास हैं। अब सवाल है पाकिस्तान क्या कर सकता है? क्या पाकिस्तान जो क्रिकेट खेल रहा है इस स्तर को ऊपर लेकर जा सकता है? ये again point to note is कि पाकिस्तान जो तीन मैच खेला है, जीता है, वो एक बांग्लादेश रिलेटिवली आसान टीम, श्रीलंका रिलेटिवली आसान टीम और नीदरलैंड्स रिलेटिवली आसान टीम, इनके खिलाफ खेला है, इनको हराया है।
अच्छी बात उनके लिए यह है कि शाहीन शाह अफरीदी और वसीम जूनियर ने पिछले मैच में विकेटें ली। उनकी कमजोरी है उनके स्पिन गेंदबाज। पाकिस्तान अगर नई गेंद से विकेटें लेता है तो बीच में आके अगर स्पिनर पिट भी जाते हैं तो एंड में आके वसीम जूनियर, हारिस राउफ और शाहीन अफरीदी आके विकेटें ले लेते हैं।